हे एवरीवन, आज हमारे घर में सबको मन किया कि कुछ मीठा खाया जाए और थोड़ा अलग खाया जाए। तो हमने सोचा क्यों ना गाँव की इस रेसिपी को ट्राई किया जाए। ये बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आने वाला है। तो इसे बनाने के लिए हम यहाँ पर एक कप गुड़ लेंगे और इसमें एक कप पानी डालेंगे और इसे गैस पर चढ़ा लेंगे और गुड़ के घुलने तक हम इसे पकाएँगे। चाशनी बिल्कुल भी नहीं बनाना है, बस गुड़ घुल जाए इतना ही इसे पकाना है। तो गुड़ घुल गया है, अब गैस को बंद कर देंगे। और इधर हमने यहाँ पर दो कप आटा लिया है या गेहूँ का आटा है और इसमें हम गुड़ का पानी डालकर मिक्स करेंगे। गुड़ के पानी को हमने अच्छे से ठंडा कर लिया है, उसके बाद ही इसे आटा में मिक्स कर रही हूँ। तो आप भी जब भी बनाएँ तो पहले पानी अच्छे से ठंडा होने दें और फिर आटे में मिक्स करें। थोड़ा थोड़ा डालकर ही मिक्स करना है ताकि जो आटा है वह गीला ना हो, यानी पतला घोल ना हो, क्योंकि हमें बिल्कुल थिक ही इसे रखना है ताकि हम आसानी से हाथ से बाइंड बनाकर तेल में डाल सकें। आधा चम्मच सौंफ ले रही हूँ और आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालकर मिक्स करेंगे। जैसे ही बेकिंग सोडा के ऊपर आप पानी डालेंगे उससे बबल्स आने लगता है और घोल जो है वह बिल्कुल फ्लफी हो जाता है। आप देख पा रहे होंगे कि यह बैटर कितना फ्लफी हो गया है और जब आटा ऐसा फ्लफी और सॉफ्ट होगा तो गुलगुले भी बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगे। और देखिए यह एकदम से तैयार है। इसे में अब हम बिल्कुल भी पानी नहीं मिलाएँगे, इतना ही थिक हमें इसे रखना है। तो अब हम गैस पर एक दूसरा पैन लेंगे और उसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल। ऑयल की गर्म होते ही हम इसमें इस तरीके से डाल देंगे आटा। एकदम गोल गोल डालें। अगर आप हाथ से ना डाल सकते हैं तो आप चम्मच से भी इसे डाल सकते हैं, लेकिन हाथ से डालने से थोड़ा गोल सोप सेप आएगा और अच्छा गुलगुला बनेगा। और जैसे ही इसे डाल दें, जो भी गुलगुले पलटने लायक हो जाए हम उससे अच्छे से पलट लेंगे। तो देखिए यह पलटने लायक हो गया है तो हम इसे पलट लेते हैं और दोनों साइड से बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक इसे सेक लेंगे। यह गुलगुला बहुत आसानी से बन जाता है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। साथ ही यह हेल्दी भी है क्योंकि यह गेहूँ के आटे और गुड़ से बना हुआ है और इसे बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं है। तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सबको बहुत पसंद आएगा। तो यह छानने लायक हो गया, हम इसे इस तरीके से छान कर निकाल लेंगे। और एक देसी तरीका भी बता रही हूँ डालने का, हाथ पर बैटर इस तरीके से लेकर बीच की उंगलियों से आप इसे निकाल सकते हैं। इस तरीके से यह आसानी से निकल जाता है। अगर आपको ऐसे निकालना पसंद ना हो तो आप चम्मच से भी डाल सकते हैं। और फिर हम इसे पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे और गुलगुले तैयार हो जाएँगे। तो लीजिए हम इसे इस तरीके से पलट लेते हैं। एक एक करके डालने से क्या होता है, जो पहले डालते हैं वो जल्दी सीख जाता है और कुछ बाद में सीखता है। तो आप क्या करें, पलटते भी रहे ताकि गुलगुले जले ना। और यह छानने लायक हो ही गया है तो मैं इसे भी छान कर निकाल लेती हूँ। तो इस तरीके से हमारे सारे गुलगुले बनकर तैयार हैं और अब मैं इसे एक बाउल में निकाल लूँगी और पूरी फैमिली के साथ इस गुलगुले को एंजॉय करूँगी। तो फिर देर किस बात की, अगर आपके घर में किसी को मीठा खाने का पसंद हो, मन हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत अच्छा बनता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। साथ ही मेहनत भी कम है और यह super tasty, super fluffy सॉफ्ट गुलगुला बनकर तैयार है। वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक कीजिएगा।